दोस्तों, अगर आप Union Bank में आप अपना एक सेविंग अकाउंट को ओपन करना चाहते हैं तो आज की इस video में हम लोग कंप्लीट जानकारी देंगे कि किस प्रकार से ऑनलाइन ही आप अपने मोबाइल फ़ोन या पीसी से Union Bank में आप अपना एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। इसके लिए आपको ब्रांच नहीं जाना पड़ेगा। अकाउंट ओपन हो जाने के बाद यहाँ पर जो कि आपको फुल केवाईसी भी कंप्लीट करना पड़ेगा। फुल केवाईसी कंप्लीट हो जाने के बाद इंस्टेंटली आपके एड्रेस पर आपको यहाँ पर एटीएम कार्ड और चेकबुक भी सेंड कर दीजिएगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो कि आपके अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी सारा चीज़ यहाँ पर आपको पासबुक भी आपको दे दीजिएगा। तो आज की इस video में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे कि किस प्रकार से यहाँ पर आप अपना Union Bank में आप अपना एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन होने के बाद यूपीआई की फैसिलिटी भी आप यूज कर सकते हैं, जिससे कि आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम काफ़ी सारी यूपीआई ट्रांजेक्शन ऐप यूज कर सकते हैं। तो आइए इस video में हम लोग डिटेल्स में जानते हैं कि Union Bank में आप अपना एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को कैसे ओपन कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और video को लाइक करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं।
Union Bank में सेविंग अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले तो आपको इस पेज पर आना होगा, जिसका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पेज पर आ जाएंगे। ऊपर में सबसे पहले तो आपको अकाउंट टाइप सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। इन केस यहाँ पर आपको सेविंग अकाउंट ही सेलेक्ट रहने देना है। यहाँ पर आपको अपना टाइटल जो कि सेलेक्ट कर लेना है। इसके आगे यहाँ पर आपको फुल नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है, यानी कि आपका जो भी नेम होगा यहाँ पर आपको अपना फुल नेम फिलअप करना है। इसके आगे जेंडर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो इन केस यहाँ से आप मेल फीमेल अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना फादर्स का नेम फुल फिलअप करना है, यहाँ पर आपको अपना मदर्स का नेम, और यहाँ से आपको अपना कैलेंडर से यहाँ से आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके आगे आपको एक मोबाइल नंबर यहाँ पर फिलअप कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का नंबर फिलअप कर देना है। इसके आगे यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर जो भी होगा आपको अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। इसके आगे यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी फिलअप करना है, जिससे कि आपका बैंक का सारा स्टेटमेंट अपडेट बाई अपडेट आपके ईमेल पर आता रहे। इसके लिए आपको एक ईमेल आईडी यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक आईडी प्रूफ सेलेक्ट करना है। आईडी प्रूफ के लिए आप driving licence, passport, Aadhaar card और वोटर कार्ड दे सकते हैं। हम यहाँ पर जो कि आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे। जो भी आईडी प्रूफ आप सेलेक्ट करिएगा तो उसमें यहाँ पर आईडी प्रूफ नंबर में आपको फिलअप करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर आईडी प्रूफ नंबर देख पा रहे हैं, इसमें आपको यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट किए हैं तो आपको यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर फिलअप करना है। इसके आगे आपको स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो इन केस यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके आगे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। आपके स्टेट में जितने भी डिस्ट्रिक्ट होगा यहाँ पर दिखाया जा रहा है, इनमें से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। और इसके आगे यहाँ पर आपको ब्रांच सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ब्रांच होगा यहाँ पर ब्रांच दिखाया जा रहा है, इनमें से आपको अपना नियरेस्ट ब्रांच को सेलेक्ट करना है। और उसके बाद यहाँ पर जो कि ऊपर में सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद नीचे में आपको एक ऑप्शन दिखाया जा रहा है, यहाँ पर जो रिटायर्ड बीएसएनएल सेल्फ, तो अगर आप बीएसएनएल के एम्प्लॉय होंगे तो ये इस पर क्लिक करना है, अन्यथा इसे आपको नो ही रहने देना है। सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद फाइनली यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन है, सिंपली गाइज कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। और इसके आगे यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर ओटीपी सेंड किया गया है। मोबाइल नंबर वाला ओटीपी यहाँ पर आपको फिलअप करना है और ईमेल वाला ओटीपी यहाँ पर आपको फिलअप करना है। ओटीपी फिलअप करने के बाद फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे यहाँ पर जो कि आपको कुछ एड्रेस और अदर डिटेल्स फिलअप करना है। सबसे पहले तो आपको अपना रेजिडेंशियल प्रूफ यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसमें भी आपको अपना आधार कार्ड ही सेलेक्ट कर लेना है। जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर सेलेक्ट करिएगा उसका नंबर, जैसे कि आधार कार्ड हम यहाँ पर सेलेक्ट किए हैं तो यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके आगे यहाँ पर आपको अपना कम्युनिकेशन एड्रेस फिलअप करना है। इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपना हाउस नंबर यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। इसके आगे यहाँ पर आपको अपना लोकेलिटी, यहाँ पर अपने नियरेस्ट सिटी का नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है। यहाँ पर आपको अपना पिन कोड फिलअप कर देना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पर आपको टिक करना है। और टिक करते ही यहाँ पर जो कि आपका जो कम्युनिकेशन एड्रेस होगा वही आपका परमानेंट एड्रेस में भी फिलअप हो जाएगा। यहाँ पर आपको टिक करने पर नीचे यहाँ पर कुछ और डिटेल्स, जैसे कि यहाँ पर ऑक्यूपेशन पूछा जा रहा है, यानी कि आप काम क्या करते हैं, तो जो भी काम करते होंगे यहाँ से अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके आगे आपको रिलीजन पूछा जा रहा है, तीन केस यहाँ से आपको हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन जो भी होंगे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कास्ट पूछा जा रहा है, तो यहाँ से आपको अपना कास्ट सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको एनुअल इनकम पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर जितना भी आपका इनकम होगा यहाँ पर अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको सोर्स ऑफ इनकम पूछा जा रहा है कि आपका इनकम कहाँ से आता है, तो यहाँ से जो भी इनकम का स्रोत होगा यहाँ से आपको अपना अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है। अगर आप बिजनेस करते होंगे तो बिजनेस यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद नेटवर्थ का ऑप्शन आ रहा है, तीन केस यहाँ पर आपको लेस देन टेन लाख आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्लेस ऑफ बर्थ का ऑप्शन आ रहा है, तीन केस यहाँ पर आपको अपना सिटी का नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है जिस सिटी में आपका जन्म हुआ है। उसके बाद कंट्री ऑफ बर्थ यहाँ पर पूछा जाए, तीन केस आपको अपना इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। और इसके आगे यहाँ पर जो कि नेचर ऑफ एक्टिविटी का ऑप्शन आ रहा है, तीन केस यहाँ पर ये ऑप्शन जो कि करंट अकाउंट में आता है, इसमें आपको नॉन जो कि सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है। सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। और इसके आगे लास्ट स्टेप यहाँ पर आपको नॉमिनी डिटेल्स फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आप नॉमिनी का नेम ऐड करना चाहते हैं तो इन केस यहाँ पर नॉमिनी का फुल नेम, नॉमिनी से आपका क्या रिलेशनशिप है यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पर टिक करेंगे तो आपका एड्रेस जो कि फिलअप हो जाएगा। और नॉमिनी को ऐड नहीं करना चाहते हैं, बाद में ऐड करना चाहते हैं तो, तो सिंपली गाइज नो पर आपको क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पर नॉमिनी का डिटेल्स ऐड नहीं करना पड़ेगा। इसके आगे यहाँ पर आपको अदर फैसिलिटी पूछा जा रहा है, जिससे कि अगर आप इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी यूज करना चाहेंगे तो यहाँ पर टिक करना है। एटीएम कार्ड भी चाहेंगे तो यहाँ पर आपको टिक करना है। मोबाइल बैंकिंग को भी टिक करना है, एसएमएस बैंकिंग को भी आपको टिक कर देना है। अगर आप चेकबुक की रिक्वायरमेंट रखते हैं तो चेकबुक भी आपको टिक करना है, अन्यथा इसे ब्लैंक छोड़ देना है। अगर आपको चेकबुक की रिक्वायरमेंट है तो इसे टिक करना है। सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद सबमिट एप्लीकेशन का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पर जो कि एप्लीकेशन सक्सेसफुली हो गया है, ओके पर आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे भी ईमेल सेंड कर दिया गया है और यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको एक रेफरेंस नंबर ट्रैकिंग आईडी यहाँ पर दिखाया जा रहा है, इसको आपको जो कि नोट कर लेना है। नीचे में आपको अपना ब्रांच का डिटेल्स दिखाया जाए। नीचे यहाँ पर जो कि ट्रैक your application का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप अपने अकाउंट का ट्रैक भी कर सकते हैं। नीचे में आपको डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो कि डाउनलोड हो गया, इसे आपको जो कि ओपन करना है और ओपन करिएगा तो यहाँ पर जो भी डिटेल्स फिलअप किए हैं यहाँ पर दिखाया जा रहा है। इन केस यहाँ पर जो कि देख पा रहे purpose of account online account यहाँ पर लिखा गया है। नीचे यहाँ पर इंस्टॉल करके देखेंगे तो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है। अब आपको यहाँ पर आपको अपने नियरेस्ट ब्रांच में चले जाना है केवाईसी कंप्लीट करने के लिए। केवाईसी में आपको यहाँ पर करिएगा तभी यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर और सारा डिटेल्स मिलेगा। इसको जो कि सबसे पहले तो आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है। आपको यहाँ पर जो कि उसके बाद आपको एक फोटो यहाँ पर ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड और यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड भी साथ में लेके बैंक चले जाना है। बैंक का डिटेल्स आप ऊपर में देख लिए। उसके बाद यहाँ पर आपको उसको फुल केवाईसी कंप्लीट हो जाने के बाद इंस्टेंटली आपका डेबिट कार्ड भी आपके एड्रेस पर सेंड कर दीजिएगा और पासबुक भी आपको उसी टाइम बैंक से दे दिया जाएगा और आपका अकाउंट जो कि फुल केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। तो आप इजीली यहाँ पर यूज कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं यहाँ पर Union Bank में अकाउंट ओपनिंग करने का कंप्लीट प्रोसेस आप समझ गए होंगे। वीडियो से आपको नॉलेज मिला होगा। चैनल पर ना होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।